चाइना में इन दिनों हीट वेव चल रही है। इस हीट वेव के कारण चाइना में कई सारी नदियां जो है वो सूख गई है और पानी का स्तर नीचा होता जा रहा है। इसी बीच चाइना की एक बहुत बड़ी नदी है जिसके सूखने के बाद 600 साल पुरानी मूर्तियां मिली है। चाइना में बसे चोंगक्विंग शहर का एक आइलैंड है। लंबे समय से यह आइलैंड डूबा हुआ था, लेकिन हीट वेव के कारण इस आइलैंड का पानी भी सूख गया और उसके बाद इस आइलैंड से ये मूर्तियां निकली है। इस आइलैंड का नाम फॉलियांग है और इस आइलैंड पर एक चट्टान के ऊपर तीन मूर्तियां हैं, जिसमें से एक मूर्ति बुद्ध भगवान की है। आर्कियोलॉजिस्ट का दावा है कि ये मूर्तियां 600 साल पुरानी है और बहुत ज़्यादा गहराई में ये मूर्तियां थी, क्योंकि जल स्तर इतने समय से इतना घटा नहीं और इस बार बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ी है, जिस कारण जल स्तर नीचे आया तो ये मूर्तियां भी बाहर आई है। आपको बता दें कि चाइना अभी गर्मी की मार झेल रहा है। चाइनीज़ अथॉरिटीज़ पर दबाव बनाया जा रहा है कि यहाँ पर अब आर्टिफिशियल बारिश करवाई जाए। कुछ इस तरह से हीट वेव को दूर करने की कोशिश में चाइना लगा है।